तो हेलो हाय एवरीवन, welcome है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि कल के वीडियो में मैंने आप सभी को बतलाया था कि part 2 आपको इस मंडी का देखने को मिलेगा। जो भाई हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आया है वो भाई उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं ताकि आपको इस मंडी की पूरी डिटेल्स देखने को मिल सके। उस वीडियो में मैंने आपको एच एफ ब्रीड में से और एच एफ क्रॉस में से मैंने गाय दिखलाने की कोशिश की है, जो कि काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन गाय आपको इस उस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो की बात करें तो इस वीडियो में मैं आपको आगे सेल हुई हुई गाय की भी मैं आपको डिटेल्स देना चाहूँगा, जो कि आगे मैं आपको एक प्रेग्नेंट गाय भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। तो बने रहे हमारे चैनल पर आखिरी तक। तो पहले पहले मैं इस गाय की डिटेल्स मैं आपको देना चाहूँगा। छः दांत में ये गाय बतलाई जा रही है और ऑनर आगे की तरफ घुमा के दिखलाना चाह रहे हैं। तो ये आप देख पा रहे होंगे अडर की बनावट काफ़ी बेहतरीन और 16 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है ऑनर की तरफ से। डिमांड की बात करें तो इक्यावन हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है, दाम में कुछ कम बेस हो जाएगा। और ये आप देख पा रहे होंगे जो कि मैं करीब से थोड़ा दिखलाना चाह रहा हूँ। और बच्चा की बात करें तो बच्चा फीमेल है इनके साथ में, तो ये आप देख पा रहे होंगे स्कैन के ऊपर। तो बढ़ते हैं आगे, तो एक और गाय आपको स्कैन के ऊपर देखने को मिल रहा होगा। तो इस गाय की बात करें तो दांत में मिली हुई गाय बतलाई जा रही है और प्रेग्नेंट गाय बतलाई जा रही है ये गाय, जो कि ये आप देख पा रहे होंगे ऑनर आगे की तरफ लेके गए हैं। रिटर्न आते ही मैं आपको करीब से मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। प्रेग्नेंट गाय बतलाई गई है, दांत में मिली हुई गाय बतलाई जा रही है और ये चौथी बार ब्याएगी ये गाय, जैसा कि ऑनर का कहना है। इससे पहले तीन बार ब्या चुकी है ये गाय। ये आप देख पा रहे होंगे स्कैन के ऊपर। बड़े अडर में से ये गाय आपको देखने को मिल रहा है। जैसा कि ऑनर का कहना है इससे पहले बयान में 20 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई जा रही है, जो कि ये आप पीछे साइड से भी आप देख पा रहे होंगे। डिमांड की बात करें तो अड़तालीस हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है ऑनर की तरफ से। और ये दूसरी साइड से भी मैं आपको दिखलाना चाह रहा हूँ। तो बढ़ते हैं आगे एक और गाय की तरफ। तो इस गाय की डिटेल जाने तो छः दांत में ये गाय बतलाई जा रही है ऑनर की तरफ से। चौदह लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। डिमांड की बात करें तो पचपन हज़ार रुपया डिमांड रखा गया ऑनर की तरफ से, दाम में कुछ कम बेस हो जाएगा। और बच्चा की बात करें तो बच्चा मेल है इनके साथ में। तो इसी के साथ बढ़ते हैं एक और गाय की तरफ और उनकी डिटेल्स मैं देना चाहूँगा। तो ये एक और गाय देख पा रहे होंगे स्कैन के ऊपर, जो कि काफ़ी वीक देख पा रहे हैं आप। अडर की बनावट काफ़ी बेहतरीन है, दूध की कैपेसिटी काफ़ी बेहतरीन है, जो कि स्कैन के ऊपर आप देख पा रहे हैं। चार दांत में ये गाय बतलाई जा रही है ऑनर की तरफ से और 18 से 19 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है ऑनर की तरफ से, जो कि मैं आपको दूसरी साइड से भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। जो कि अडर की बनावट काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी बड़ी अडर में से ये गाय देख पा रहे हैं। और ये किसान भाई की ये गाय है और किसान भाई थोड़ा खान पीन में थोड़ा कम कोताही करते हैं, इस वजह से थोड़ा गाय काफ़ी वीक हो जाती है। और मात्र तीसरी बयान की ये गाय बतलाई जा रही है ऑनर की तरफ से, मात्र चार दांत में ये गाय है। डिमांड की बात करें तो सत्तावन हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है।
और ये दूसरी साइड से ये आप देख पा रहे होंगे गाय की। और बच्चा की बात करें तो बच्चा मेल है इनके साथ में। बहुत सारे किसान भाई थोड़ा खान पीन में थोड़ा कोताही करते हैं, इस वजह से काफ़ी सारे गाय काफ़ी कम टाइम में काफ़ी वीक हो जाती है। तो बढ़ते हैं आगे एक और गाय की तरफ। तो एक और गाय आप देख पा रहे होंगे स्कैन के ऊपर, जो कि ये भी किसान भाई की गाय आप देख पा रहे हैं। दांत में मिली हुई गाय बतलाई जा रही है। 12 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है ऑनर की तरफ से। डिमांड की बात करें तो बयालीस हज़ार रुपया डिमांड रखा गया है। और ये पीछे साइड से ये आप अडर की बनावट देख पा रहे हैं। तो दूसरी साइड से भी मैं आपको थोड़ा दिखलाना चाहूँगा। बच्चा की बात करें तो बच्चा फीमेल है इनके साथ में, तो ये आप देख पा रहे होंगे। तो इसी के साथ बढ़ते आगे एक और गाय की जानकारी आपको मैं देना चाहूँगा, जो कि गाय सेल हो चुकी है, उस गाय की मैं आपको डिटेल देना चाहूँगा। तो ये गाय आप देख पा रहे होंगे, जो कि इस गाय की जिक्र मैंने पहले की थी, जो कि 16 लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है, जो कि सेल हो चुकी है। इस गाय की मैं पूरी डिटेल देना चाहूँगा। छः दांत में ये गाय बतलाई गई है, अड़तालीस हज़ार में ये गाय सेल हो चुकी है। बच्चा फीमेल है इनके साथ में, ये प्लस पॉइंट है, जो कि काफ़ी महंगे सेल हुई है और काफ़ी किंग जा, माने जाने वाले ये सेल्समैन ने सेल की है ये गाय को, जो कि ये आप देख पा रहे होंगे पीछे साइड से अडर की बनावट। बहुत तो बहुत तेरह से चौदह लीटर दूध ये गाय करेगी। अड़तालीस हज़ार में ये गाय सेल हुई है, जो कि किंग माने जाने वाले सेल्समैन इन्होंने सेल किए हैं। किसान भाई ने इन्हें परचेज़ किया है। और ये दूसरी तरफ ये आप देख पा रहे होंगे पैसे की गिनती चालू है, ये आप देख पा रहे हैं इधर पैसे गिनती हो रही है। तो बढ़ते हैं इसी के साथ में एक और गाय की तरफ। तो एक और गाय आप देख पा रहे होंगे, जो कि काफ़ी छोटा बच्चा इसे सेल करने के लिए इस मंडी में गाय लेके आए हैं। और इस गाय की डिटेल जाने तो छः दांत में ये गाय बतलाई जा रही है, दस लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई गई है। और डिमांड की बात करें तो पैंतीस पैंतीस हज़ार रुपया डिमांड रखा गया ऑनर की तरफ से। बच्चा फीमेल है इनके साथ में, ये भी प्लस पॉइंट है, जो कि काफ़ी छोटा बच्चा इसे सेल करने के लिए लेके आए हैं। तो इस टाइप की भी गाय गाय अवेलेबल हो पाती है इस मंडी में। तो छोटे लेवल पे भी गाय अगर कोई भाई लेना चाहे तो इस मंडी में आ सकते हैं, काफ़ी आसानी से अवेलेबल हो पाती है और काफ़ी सेफ माना जाता है ये गाय, ये मंडी। तो ये एक और गाय आप देख पा रहे होंगे स्कैन के ऊपर, छः दांत में बतलाई जा रही है, बारह लीटर दूध की कैपेसिटी बतलाई जा रही है, पैंतालीस हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है, बच्चा फीमेल है इनके साथ में। तो ये आपको मैं दूसरी तरफ से भी मैं आपको दिखलाना चाहूँगा। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाकर आप हमारे साथ में हमारा नोटिफिकेशन पा सकते हैं, ताकि आगे आपको इस तरह का मंडी का वीडियो आपको देखने को मिलता रहे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।